अच्छा तुम्हारी वो कंस्ट्रक्शन कां तक पहुँची ? अलहमदुलिल्ला, सब ठीक चल रहा है यार, एक मशवरा तो दो कंस्ट्रक्शन के लिए सर्या कौन सा खरीदो मॉड्रल स्टील का सर्या ही खरीदो इसमें क्या खास बात है Model Steel का सरिया जदीद तरीन Quality Assurance लैब से पास होता है जहां पर इसकी मजबूती और मयार को पर्खा जाता है और यूं हमें बेतरीन Quality दी जाती है सिर्फ दावा नहीं किया जाता अरे यार मैं तो समझा कि तेरा ये दिमाग सिर्फ चत्रंज में चलता है असलाम अलेकुम नाजरीन मैं हो शाहिद मिया प्रोग्रम वाबों से तबीर तक के इस सफर में Made in Pakistan, Believe in Pakistan और Asian Lifestyle Magazine के पैनल के साथ वियोस जैसा कि आप जानते हैं कि Asian Trade TV का मकसद Pakistan के soft image को पर्मोट करना है nationally भी, internationally भी और इस सिल्सले में हम different जगों पर different personalities से आपको मलवाते रहते हैं और उनकी अपने-पने designation में रहते हुए अपनी-पनी हदूद में रहते हुए अपने मुलक के पाकिस्तान की खित्मात आपको बतलाते रहते हैं इस सिल्सले में आज हमेशा की तरह Asian Trade TV की रुआयात है कि एक बहुत ही अजीम personality में काऊँगा बढ़ ठीके मेरे साथ मजूद है जिनका अगर मैं बैक्ग्रॉंड की थोड़ा सा आपको तार्फ करा हूँ मेरे तो वो अगर देखा जाए पाइप परफेशनली तो मेरे उस्तादों में से भी उनका शमार होता है मैं बहुर रिस्पेक्ट करता हूँ उनकी और सबस्क्र बड़ी बात है कि उन्होंने इतनी मस्रूफियत में से आज मुझे टाइम दिया और आज मैं उनका इंट्रव्यू करने लगा हूँ जी हाँ मैं बात करूँगा यासीन जोया साब की अगर मैं प्रिवियसली उनका बैक्रोंड की बात आपको बताना थोड़ा से जूरी समझाँगा कि उनका बैक्रोंड करा है मेडिय अंडिस्ट्री से उनका तरलक था है भी है बलके मैं गुरू आफ मीडिया कहूं लेक्रोनिक मीडिया तो ये कम नहीं होगा उनकी परिसनलिटी के लिए अगर पाकिस्तान में एस्टियन की बुनियाद जब रखी गई या एंटियन की बुनियाद रखी गई तो उसके पीछे यासिन जोया साब का बड़ा नमाया करता हरा है चाहिए वो पीटिवी वर्ल्ड हो और चाहिए वर्ल्ड काल प्राइवेट लिमेटिट कंपनी हो उसके सी यो भी रहे हैं और बहुत सारी खिदमात उनकी है मीडिया के अवाले से जो के मेरे मेरे लिए बाएसे फखर है उनका आज का इंट्रव्यू करना लेकिन सब चीजों के पीछे रखते हुए उनकी परस्नालिटी में एक चीज और नमाया है जो उन्होंने पाकिस्तान के सॉफ्ट इमिज के लिए कुछ सालों से कर रहे हैं बट्वीन दी यानि डिफर्ट कंट्री में पाकिसान के ट्रे इस अजान के लिए और इनके लिए ना जिसे बलकर इस इंड।स्ट्री के लिए बहुत फखर की बात है वह और्नुरी कॉंसर्ट ज़र्नल है श्री लंका के पाकिस्तान में और अबी रिस्टनली जो एक एकसीडन्ट हुआ है अब सब को पता है ।सके हुआले से उनकी बह रहो ज़्यादा काम कर रहे हैं, वो क्या क्या काम है क्या क्या किए और वो क्धव्य बताेंगे ज़्यादा अच्छा होगा मुझे समझ नहीं आ रही हैं, क्यों चीज़ को पहले रहा हैं कोशिश करना आज खौब में कर को शीज चीज़ क distingu को रहाँ हैं और आणिया के वाले से और और जनर जनर के तोर पर जो खिजमात वो ते सर अन्जाम दे रहे हैं उसके बात करेंगे जी सर वेल्कम बैक मैशोड कि ख़ॉब अच्छ फॉब तक इस सफर में कुछ शाम देत Thank you very much for inviting me to your show. I know it is a very popular show on social media and it's been long time I was following your show and it is really honor that I am part of your show today. Thank you very much sir. This is also an honor for me. Today I am a senior, you can see in the industry. And thank you for the first time you have given me the time of your activities. But this interview is a very long time for me. Yasin sir, my format is called to be a trip to the future. Where is this trip from the future? People want to know that this is a mysterious personality or what is it? Actually, when I came back to the M.B.A. at Adam's University of Philippines, I had a few opportunities for me to join me. So at that time NTM was launched. So being a young fellow and media, knowing the future, I decided to join the world call. And I was the first employee of NTM by the way in 1991 after my MBA. So it was a great trip. It was a great trip. You know, we were in the competition of PTV. So when you are in the competition, you have a lot of chance to learn and execute yourself. and you have a great opportunity for yourself. And within five years, I became the general manager of NTM. And heading five stations at the age of 28. 28? Yes. Yes. Lahore, Gujnawala, Faisalabad, Muhtan and Bahawalpur. Mashallah. After that, a Sri Lankan channel was launched. It was called Young Isha TV. And they offered me to join as a country manager for that channel. Which I accepted. And for three years, I became a Sri Lankan channel of Young Isha TV. Okay. After that, I was with PTV MD. They offered me that PTV World is launched. So we wanted to join us with PTV World. So then, I came to the region general manager for three years. I was with PTV World's launch. Then, I was with Salman Tassir from Marriott. They offered me that we have a world call. And we are with Cable. Business Plus and Wicked. We are with a new thing. We are with a new thing. Yes. We are with a new thing. We are with a strong experience. And in the corporate market, you have Google. So they offered me to join me. And I have been there for about 5-6 years. Then, Tahrir Khan told me that we are launching the MMDS Multimedia distribution. So they offered me to join me as a COO. After that, I realized that my whole life is not going to be a general manager or COO. So if I was a CEO or a president or a chairman company, I have to launch my own company. Then, I became a Asian Media Group in 2008. Now, I have told you that I am a Media Group. So that Media Group, in this sense, you can say that in the world, there are 5 5 carriers of electronic media. There are a testial, a satellite, a cable, a MMDS and an IPTV. In 22 crore Pakistanis, I am one of the Palestinians who have 5 carriers on GM and above experience. MashaAllah. So that's why I was also a candidate for the chairman of Pemra and PTV MD. And both of them were named in my top three. But God knows better, I didn't get an opportunity. Or I could not be able to do that. Now, for the last two years, I have done some work for Sri Lanka government. Travel and tourism? Travel and tourism. Travel and tourism. And their trade on private capacity. And that's the advantage of me that Sri Lanka government has given me the most of my dead services that I have given for 1.5 years. They offered me their top portfolio as a only council general for Punjab. Punjab is a big province. And Sri Lanka's population is 22 million. And I'm the only council general. The best part of this process was the Technocrate boost. And I'm the only person from media who achieved this portfolio. And over and above, my honour is that Sri Lanka government has offered me that you join us for this portfolio. This is a very big encouragement from the Sri Lankan government. Sri Lankan and Pakistan have a very cordial relationship. No doubt. Pakistan independence in 1947 and Sri Lankan in 1948. Since the day of independence, both countries have a very cordial relationship. Sri Lanka has always supported Pakistan. And Pakistan has always supported Sri Lanka. And being a Pakistani for me is a very big honour that I carry both flags on my shoulder and coat. And that's why Pakistan is my native country. It's my own country. And Sri Lanka is my second home. Second home. Because I have traveled a lot to Sri Lanka. And I have worked a lot on their tourism and trade. And now I have taken a lot to Sri Lanka and Pakistan in the next spectrum. But unfortunately, this is a cell court incident. When this incident happened, I had three challenges. Number one, that his dead body will recover from Pakistan. We will provide grace and dignity with Sri Lanka. The second one, that the victim's family, whose wife and two children, will not be able to provide financial packages. And the third one, that the incident was affected by a soft image of Pakistan. And there was a little effect on Sri Lanka and Pakistan's relations. The impact of Sri Lanka. The intensity of that was reduced. So, the first part, I have shared with you. Alhamdulillah, very gracefully and very generous. I have coordinated with you. Thank you to Punjab government. And thank you to High Commission. Islamabad. For the sport. I have been in 48 hours. The operation has been completed. Yes. From Sri Lanka to Sri Lanka to Sri Lanka airport. And that was a very positive move. And time will come. People will realize how big this contribution was for the state of Pakistan. and for the state of Sri Lanka. The second part was that, obviously, when a person is running from this world, the first of all, the target or issue is the financial need of the family. So, for that, we also had the business community, the Chamber of Commerce, Chal Kutri, and the factory honours. We also told them that this person has served you for 9 years. The factory has served you on the level of the factory. How big is the export of your factory? With Sri Lanka High Commission, help and support and my contribution, they have the Chamber of Commerce, Chal Kutri, and the business community announced $1,000,000,000. And the factory honours, they have been transferred to the wife for 5-10 years. They will be transferred to the wife. This was a big end. You know, this is the highest level of the announcement that our Prime Minister of Pakistan has done in the House. And this was a big relief for Sri Lankan family and Sri Lankan friends. And the third part, obviously, you know, that the incident of Pakistan's enemies is utilized. Because Pakistan is already in some places in a tough situation, like the GSP Plus status, and the FTF grade. That's a very old issue. So, the international enemies use it for the negative side. But I can tell you, that this is a very positive effect. that we have efforts on Sri Lankan, and Sri Lankan government. It has been a very positive effect. And Sri Lankan government has recognized it. And, Alhamdulillah, every day, the incident is getting intense. Thanks to Pakistan government, which has quickly responded very quickly. That's why, 166 culpletes have been arrested, which is 27, which has been direct involvement with this incident. There are 5, who are the main culpletes, who have been dragged from the factory, which has been closed from the factory, which has been closed. And then, the general public involved, masses involved, which has been self-free, which has been made a lot of Muslim, and Pakistani, which has been a very negative image. But it was a small segment, and Sri Lankan has realized that it's not Pakistan, like Malak Adnan, like Pakistan, like people, who have seen their knowledge, who have saved their knowledge. Sir, it was a very soft image, that Pakistan, and that was a very soft image. That was, and that has highlighted, that the London government, that actually Pakistan, it's not Pakistan, it's not Pakistan, it's an unfortunate incident, and it has nothing to do with Islam, or state. It was a local issue, and it was a very unfortunate, that it didn't happen. Because Pakistan, and Sri Lanka's relationship, was very strong. Sir, let's talk about this, this is a very important, you are discussing this, this is a very important, this is a very important, that Pakistan, Sri Lanka, at this time, we will take, a smart break, at this time, at this time, at this time, Pakistan, at this time, it came to Pakistan, that the tourists, went from here, and our efforts, were fulfilled, and people, have taken a trend, to go to Sri Lanka, this is the process, and now, we are talking about, the flights of Sri Lanka, in the route, and the flights, I believe. Welcome back, viewers, welcome back, to this journey, with me, excellency, Yasin Joya, Yes sir, Yasin sir, there is no doubt, there is no doubt, this is an accident, and hopefully, everything will be normal, as well as your efforts, as well as your efforts, as well as your efforts, but before, you have no doubt, Sri Lanka, and the Pakistani government, worked with travel and tourism, sir. Sir, let me tell you, about travel and tourism, what are your efforts, and what are your efforts, and what are your plans? Actually, Sri Lanka, its 40% GDP, it comes from tourism, so you can well imagine, what is the importance of Sri Lanka, tourism is for Sri Lanka, in Pakistan, there will be 22 million population, in Pakistan, from Sri Lanka, it was very low, before my apartment, and the Pakistani people prefer, Turkey, Malaysia, and Dubai, Thailand, this was the main designation, which was for Pakistan, for the people. But, when I joined, with the help of the High Commission, our effort is, that Sri Lanka, for Pakistan, the preferred designation, for the people, for the people. For that, the initial work, is that, in the corporate sector, in the business community, in the top schools, we signed, with them, we signed, that, as much of their tours, they prefer Sri Lanka. We talked to Sri Lanka, and, in October, we gave, a promo, which, the first promo, in the airline industry, was 1 plus 1, that, you buy one ticket, get one free. This means, Sri Lanka, in Sri Lanka, has acknowledged our request, and, which was our recommendation, they have yes, and, we gave this promo, which, in the month of October, we launched, from the 1st October, to the 31st October, you buy one ticket, and one ticket is free. What was the impact? It was the impact, that, in this pandemic, which, was our number rating, from Pakistan, travelers, tourists, in Sri Lanka, Pakistan, in Sri Lanka, in Sri Lanka, in the list, was on the 22nd number, after Pakistan, was on the 14th number, that, the tourists, here, came from, and, our efforts, had been fruitful, and, people have, took a trend, to Sri Lanka, to go. This is also, this process, we talked about, we talked about, the flights of Sri Lanka, in Sri Lanka, and, we talked about, the station of Sri Lanka, and, we talked about, and, we talked about, and, we talked about, this process, and, with tourism, the next product, was the trade, Sri Lanka, and, Pakistan, the FTA, in 2005, signed, which, both countries, signed, the free trade agreement, under the free trade agreement, there are 2,000 products, which, without taxation, and, import, under that, agreement, and, Sri Lanka, if, no tax, there is no tax, there is no tax, there is a very big, and, there is no tax, there is no tax, there is no tax, there is no tax, I will share with you the list, thank you, the list, that I was executing, I was going to visit, the Faisalabad chamber, different chambers, and, the tourism, the tourism, the tourism, the tourism, the tourism conferences, we have been doing, now, we are doing, in Islamabad, we are doing, in Faisalabad, in Gujnalala, in Montana, so that, Pakistanis, that Sri Lanka, the beautiful destination, their spot, their resort, no doubt, one of the beautiful, four sides, on the Uniseco, panel, which is a very good thing, that they recognize, Sri Lanka, and Sri Lanka, is a land of opportunity, if you land, they will treat you like, you know, they will treat you like a VAP, and, the tour operators, the tour guides, even drivers, they are qualified, they are a certain, the literacy, is a lot more, and, the people, they have, they have, diploma, in the hospital, how to handle, how to guide the tourist, so, you, as you land, you feel, that this is, the ideal country, that God has, here, all kinds of, all kinds of, all kinds of, you want to, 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 everything is there, you want to, you want to, all kinds of, people, it is cheap, as compared to, other countries, and, and, very economical, and, full scale, my office is working, we have, in Sri Lanka, and Pakistan, in the first time, Sri Lanka, Tourist Information Center, in Lahore, opened my office, where you will get, documents, from Sri Lanka, and, all kinds of, brochures, and, all kinds of, maps, and, any information, which, you want to take, to Sri Lanka, visa, because, when you have, an office, which, first-hand information, local, people, do not prefer it, and, as I have, as I have, the first time, I opened this center. Okay, Excellency, tell me, a few days ago, you were, on a very official, tour, in Blochistan, in the Blochistan, the security workshop, and, tell me, what was it, and you have, a lot of protocols, and, the media, there was, a lot of interaction, on the government level, and, tell me, what was it, what was it, and what was it, what was it, and what was it, what was it, for me, a lot of, a lot of, diplomates, and, and, other, this environment, thank you to, 12 Corps, and, Government of Blochistan, who organized it, and designed it, basically, the main concept, was, the soft image, of Blochistan, that was highlighted, because, at the highest level, the understanding, that Blochistan, has been, the place, that, the place is, that, the place is, that, the place is, where, the place is, kept on the land, and, where, the land, is, आपको मैं सिंपल बताता हूं कि वो बिलोसितान के पास जो कोस्ट्राल हाईवे वो साड़े साथ सो किलमेर कर दे जिस पर अभी तक हम कोई रहबीनियों आदनी का रहे उससे बहुत कम सिलिंगा के पास है और वो फोटी परसंट अपना जुड़ी भी वहां से ले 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 तो अभी तो हमने वहां पे टूरिसम की बाद की और उसमें जो हमारा इंटरेक्शन जो है वो कोर कुमांडर सौदरन जो है उन से हुए उन से हुए ट्वैल को के लेटरन जनरल सफराज अजी सबसे तो उनके साथ में अन्दाधा हुआ कि कितना सीरियस इसको लिया जा रहा है अर इस इस रखम मेस्ज ये परिक्सान और क्रास प्रवकषण के लिया जा रहा है कि ये एंशाथ लिख जो है वो बर्णा बडलोसरस्तान नहीं हैं अब हाँ परालिका जो है अब हाँ हाँ डिक्टा जो है वो हホसिए घलती अवेलेबल है और और ब्रोबर जो आए उो नि तो इस वर्क्षप के जुरिय जितने पाटिस्पेंटे से उनके जही हमें अमने मैसिज लिए है कि हम निए इस चीज को नेक्स लेवल पर लेकर लेगा है और बेर परपस इसका यही था कि जो मेसेज है बलोचसान का वो पाकिसान और अक्रास वर्ल्ड लेके जाने है बेसिकली है जो अने स्कुर्टी बलोचसान 8 थी इसका जो में जो मैंने जो देखा है का कॉंसेप्ट जो जब हमारी इंट्रेक्शन हुई है जो कोर कुमांडर बलोचसान 12 कोर से जनाब लेफ्टें जर्वेसर फ्राज अली बहुत ही एन अच्राइटिव पैशनेट परस्टन बलोचसान को इसके सौफ इमेज को और जो इसकी जो पोटेंशल ए उसको इंटरनेशनल लेवल पर शोकस करने के लिए और जो कुछ हमारी हमारे जो नराज दोस्त हैं और जो उसकी नेगिटिविटी वहां पर प्लाई है उसके इंपेक्ट को कम करने के लिए बेंगे मेडि पाकिसी और इस प्लेटफॉर्म से जितनी मैं अनर्जी लेकिया हूं आइ रेली वांट तो थैंक यू बर्गेडियर बिलाल और करना जरार और मेजर कामरान और कैप्टन वकास और मेजर उमर यह वो टीम ती यह उनने सताइस साल हमें वहां पे हमारे साथ रहे और जितना कोडिनेशन थी उन्होंने की और इट वस वेल वेल अर्गनाइज और हमें हाइस लेवल पे एक्सवयर दलवाया गया जिसमें प्रेजडेंट और आजमी चीफ के साथ में इंट्रेक्शन था गोर्नर्स हैं सीम्स हैं तमाम अलीटा पाकिस्तान एक्सेप्ट प्राइम निस् उनके साथ में इंट्रेक्शन करूं जिससे मेरी लर्निंग में भी अजाब हो जिए बहुत अच्छी अच्छी बहत है यासिन साब और नोड़ यासिन साब जो ब्लोचिस्तान है वो पाकिस्तान के लिए एक फ्यूचर भी पाकिस्तान का और गेम चेंजर भी बट बड़ा क्योंकि उससे हमारा सी पैक है और ग्वादर है ठीक है और जिस पर पूरे दुनिया की नजरे भी यासिन साब कुस थोड़ी सी चीज़े जानना जरूरी है लेकि उससे पहले एक समार साब ब्रेक लेंगे हम मिलते हैं आफ्टर दी शॉर्ट प्रेक अर लंका की जो पुछा तो मुझे ये जो आज समान पड़ा इसमें मेरा भी एफर्ट शामल है याज पाकिसान की एक्सपोर्ट को मैं इस लेवल पर लेके हूं वेल्कम बैक नाजरें कौब सी तबीर तक के सफर मेरे साथ जो परसनेल्टी मजूद है किसी ताहरू के मुक्ताज नहीं आपका पता ह एक्सिलेंसी यासिन जोया साब है यासिन साब नो डौट आपने बहुत सारी वोली बात ए खिजमात अभी तक सर अंजाम दिया लिए यासिन सारी रहे है यासिन साब इससे आपका बिजन्स अवर्ट इस्टोर्ब हो रहा होगा ये तो बड़ी एसी जॉब है एक्किली ये कोई इस सबस्क्राइब अधि आप तो मेडिया से यादी कि मिडिया थोड़ा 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 होगा है तो बीजमेंट मेरी है लेकिन ज्यादा का मेरा हो तो बड़ी अच्छी फील भी है विन यू बीकें दौर्ण जर्ण बाटें च्छल में आपाते हैं और तो आपको मुनिटीज हासल है, जब आप एक कंट्री का फ्लैग जो अपने अफिस में यूज करते हैं, अपने घर में अपनी गारी के ओपर तो यह बहुत बड़ी प्रस्टीजिस और अपर्चुनिटी है और एक प्रिवलेज आपके लिए और दोस्ता ही होते है कि अग्यों जो ऑन्रेबल गोतबर आचे-पाक्षे और प्रामेंस्वण हिंळारज आपक्षे ने और सिलांकाल गवर्मेंट जो किया है, तो मैं मैक्सिमु जो है, वो अपनी जो अपनी उनको इस्पोर्ट करूं जो पालीस से तो वह एपस्पोर्न ओपालिस से लिए उनको फॉली में पाकिस्तान के बाइन्टरिल दोनों पाकिसान से अब मेरा कंट्री यह उसकी मुझे है और मुझे उस वकत बड़ी खुशी हुई जब मैं प्रेंथा कुमारा की डेड़ बॉल्री लेके तो सिल्लंका के एरलाइन्स की अधर ओडर ओफिस में यह एरपोर्क में लेके गया था जब इसके डिस्पैच करें तो वहां पर बहुत ज़ला समान उस शेड के अंदर पड़ा वाथ था तो मैंने इसल्लंका की जो पुछा कि यह क्या चीज ने है उनने एक है यह सहरी पाकिसान की इस्पोर्ट है जो बाइश जा रही है जो आगे रूट करेगी तो मुझे इतन कर दो कि लेके आँ कर दो कि मैं एक अन वांटेड सीन की वीज से मैं यहां पर वो स्टोर्ट की जा रही है तो मुझे और ज्यादा थी कि अपने मुलक के लिए कुछ कर हुए क्योंके एक चान्सार्में जब जाती है तो बहुछ लिए जो जा रही है और ज़्यादा जाना तेक्सिशन गॉर्मेंट के लिए टिकर डॉन अफेक्ट बहुत जाद होते हैं बिजली यूज हो लिया है टेक्सिस तो लोट अफ थिंग एक आडर के पीछ बहुत बड़ा जो बड़ा जो कट्टी की स्पोर्ड होती है तो मैंने वहां पे काफी जो कंसाइमेंट्स देखी त अब यह जो जब चाहिए और भॉट जाला कॉंटिटी में आ रहे हैं पर हमने जो है वो सेलों टी के ओर बहुत काम कर रहें इंशाला बड़ी जल्दी आपको सेलों टी मार्के पे नज़र आएगी हम स्पाइसिस लूपर काम कर रहे हैं हम डूटी प्रॉड़क्स निलनका क पिछले साइड़ साइड़ साल में सिर्लनका और पाकिसान के लिए काम किया है एंड अल्ला का शुकर में अदा करता हूं कि चीजें जो है वाब राइट पहते हैं इंशाला इंशाला और यह भी जल्दी हम इसको कवर कर लेंगे और इंशाला यह फिर ब्रीजिंग और अजले आड़ ले पाकिसान के लेका है और गेर बार इंशाला इंशाला यह तो जो प्रका में पुछाए है और सिर्लंका जो है वो तयारे लोग हैं उपने लिए लिक्टरेशी लेट आप ले लेसे बताया है और आपड़ी नियुट है ब्रुस्ट ही नियुख से पूछ च कि यह मेरे लिए ऐसे बहुत बर्डाइशे कप आग जब वह यह नहीं कहते हैं कि अगर्ड़ अगर्णी कंट्री वह के शक्की ए प्रेंज नहीं जब यह उसकी वजा यह के पाकिसान वंसिनलंगा में एक दूस्ति के साथ तमाम जो सरफाटियो पर जो यह चुत के साथ हमारे पाकिस्तान हार मोके पे उनों अपनी दूस्तान तो जो एक राए रेलेशन और इन्शाला मेरी ये खौईश होगी कि मैं इस रेलेशन को नेक्स लेवल पर लेके जाऊं और ज्यादा से जादा जो है इसके अंदर वो में तो में कॉंटेक्ट ओ वो ट्रेयड ओ वो टुरिजम हो वो soft image हो वो IT related हो जितनी भी activities है जिसके इन दोनों काट्रीज के दिना रेलेशन स्रॉंग और बर्लिंग मदबूत होगी I will try to do my best कि मैं इसको नेक्स लेवले इसको नेक्स लेवले इसे पहले अगर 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 एशन ट्रेवी के हाले से कोई मैसे हमारे यंगस्टर्स को बाने मनिया जाते हैं और अगर ऑर आप कोई मैसे देना चाहिए क्योंकि यह हमारे जो प्रीयोगराम में इस अपर मौन सॉस Ihr सॉत्ड़ी ना चाहिए क्यों कि हमारे जो प्राइम निस्टर हाओस में प्राइम जाता है पार पाकिस्तान की अल और जि जो भी आप टार्गेट करेंगे, अगर नियत आपकी अच्छी है, और आपका पैशन है, तो डेफिनिट वह आप टार्गेट अचीव करेंगे, और उसकी एक बहुत बड़ी एग्जेम्पल आज मैं आपके सामने मैठा हूँ, तेक नो डोक, शुक्री एक दफा फिर आपका जासीन जोया साब, आज आप हमारे स्पेशल गैस से मॉर्डस ट्रेल, गुर्प आफ कंपनीस के, उन्होंने आपके लिए एक स्पेशल गिफ्ट बेजा है, जो आपको हमेशा याद दिलाएगा कि आप हमारे साथ इस प्रोग्राम में गैस थे, तेंक यू मर्मार्श तुम इस प्रेंगा स्ट्रेंग्ज के लिए सरिया कौन सा खरीदो, इसमें क्या खास बात है, मॉडल स्टील का सरिया जदीद तरीन कॉलिटी एशोरंस लैब से पास होता है, जहाँ पर इसकी मजबूती और मैयार को पर्खा जाता है, और यूं हमें बेतरीन कॉलिटी दी जाती ह सिर्फ दावा नहीं किया जाता, अरे यार मैं तो समझा कि तेरा ये दिमाग सिर्फ चत्रेंग्ज में ही चलता है, मॉडल स्टील, मॉडल ऑफ स्ट्रेंग्ध